जारकन की पिता महा पड़ो और लडो का नारा देने वाले स्वर्गे विनोद बिहारी महतो का सौवा जन्म दिवस बल्यापोर विनोद धाम में मनाये गया जन्म दिवस पर विनोध धाम में कई पार्टी के नेता समा सेवी ने श्रधा सुमन अर्पित की और उन्हें याद किया वहीं डिगरी कॉलेज में प्रथम दिपेज धान प्राप्ति करने वाले छात्र को सम्मानित किया गया साथी निरत्यवा संगीत का कारेकर्म रखा गया था वहीं जन्म दिवस की अपसर पर सांसत पशुपती नाथ सिंग आजसू पाटी केंदरी अध्यक्षि सुदेश महतो सिंद्री विधाय के इंदरजीत महतो की धर्म पत्नी तारा देवी पूर्व विधाय के आनन्द महतो मासस नेता बबलु महतो जगदीश रवानी जामूमो नेता लखी सोरेन धर्नी धर मंडल मुके सिंग आजसू नेता बिरेंदर निशाद प्रमुख पिंकी देवी उप प्रमुख आशा देवी आधी उपस्तित रहे। प्रमुख पिंकी देवी उपस्तित रहे। प्रमुख पिंकी देवी उपस्तित रहे। और उनका जो एक नारा था कि पढ़ो और लड़ो। हर किसी को सीचित होना चाहिए। और तभी आज कोई भी चीज हक के लिए हम लोग आंदोलन करते हैं। लड़ाई लड़ते हैं। जब सीचित होंगे जब जानकारी होंगे तभी तो हम लोग कलम के तागत से लड़ेंगे। और अपने हक की लड़ाई लड़ेंगे और इनी के पत्चिनों पर हम सभी जारखनवासियों को चलना चाहिए। देखें उनका जो भी नीती है उनके नीती और उनके मार्क दर्सन पर ही हम लोग चल रहे हैं। आज जो कुछ भी है उन्हीं का देन है और उन्हीं का पत्चिनों पर हम लोग चल रहे हैं। साखार हो ही रहा देखिए आज हमारी जो बेटी है आज पंचाइच से लेके एकदम बोलिये तो स्वर्ग तक और आपका पंचाइच से लेके राष्ट पत्टी तक और जितने भी दबतर में हैं पहले तो पूरुसों काम करते थे लेकिन आज बिटिया आज महिलाएं सबसे से आगे हैं और आज देखिए कली दो दिन पहले जो हम लोग के लिए 33% आरश्चन जो लागू किये हमारे जश्व स्वर्धान मंतरी जी को उनको भी कोटी-कोटी नमन करते हैं उनको बहुत-बहुत बधाई देते हैं कि जिस हक के लिए लड़ाई इतने अरसे से लड़ र हुए हैं वे एक ऐसे बहकती थे जो भूलते थे वो करते थे उन्होंने नारा दिया था पढ़ने के लिए और लड़ने के लिए कानुन बहर को जानने के लिए पढ़ना चाहिए और हक अधिकार को लेने के लिए लड़ना चाहिए तो ये केवल मुँ से ही नहीं बोले केवल भासन तक ही सिमित नहीं रहे बलकि उसको जमिन में अपने ब्यवारिक रूप दे करके इसको ब्यवारिक रूप दिया उन्होंने समाज को सिक्षित करने के लिए जगह जगह पर गहां उस्वार में इस्कूल कलेज बीधी महाविद दालाया दिखोलें ताकि लोग पढ़े और अपने हग अधिकार को समझें दूसरे ये सब होने के बाद भी नेक्स्ट जो ये था कि केवल जानने से ही अधिकार मिलेगा नहीं अधिकार छिनने वाले इतना दयाबान नहीं है जो अधिकार मांगने से देदेगा इसलिए लड़ने का नारा दिया और केवल नारा ही नहीं बलकि वो खुद लड़ा भी और हमारे देश में सबसे पाले मीशा में जेल जाने वाला बिनोद व्यारी मोत हो था देखिए ये इसके बाद में हम आना चाहते हैं आएंगे लेकिन अहाँ उन्हों पढ़ो लिकों का नारा दिया वो जमिन में करके दिखाया समाज में उन्होंने किया इसके बाद भी उन्के ये से एक राए के साथ मिलने के वजह से जारकन ऑन्दोलन तो भी उन्होंने काफी रूप दिया और रूस अंदोलन के दर्मियान अलग हुआ लेकिन उनका नारा था सोशन मुक्ति जारकन का लेकिन जारकन सोशन जुक्त मिला इसलिए अभी हम लोग जेतने लोग खड़े हुए हैं जमा हुए हैं हम लोग को ये सोचना होगा बिनोद बिहारी का सपना जोद उड़ारा ये सोशन मुक्ति जारकन का तो ये सोशन मुक्ति जारकन कैसे होगा इसके बारे में हम लोग को विचार का इसके लिए जहां तक मेरा अपना ही है कि इसमें इस तमख भासा का अंदोलन हो या खत्यानी अंदोलन हो या मेनत का स्काम दोलन है इसको अगर समाजवादे सोच के नहीं जोड़ते हैं तो सोचन मुक्त जारकान नहीं हो सकता है यह सपना उनका है सबसे पहले चीज आज उनका सोवा जनमती मना रहे हैं यह खुशी की बात है पुरा जारकन वासियों के लिए खुशी की बात है आज हमारे बीच वो नई है लेकिन उनकी एशास उनकी जो काज वो हमको हमेशा याद दिलाते हैं कि शिक्षा का उन्होंने बहुत पहलाया है और हर एक वेक्टी को सिक्षा से जो लाब मिलता है उन्होंने समझाया है इसलिए जगा जगा आज के दिन में हम लोग देख रहे हैं कि जगा जगा उनका स्कूल से लेकर कोलेज तक महाविदाले तक सब जगा उनका नाम है और वो खोलवाने में बहुत अहम भूमिका अधा किये हैं और उनका सीख से हम लोग पूरे परिवार जारकन मुक्ति कोलेज में बोचियां जो पढ़ने में आज सुविदा नहीं मिलते था आज है उनका सुविदा दिया गया है बच्चे भी हैं पढ़ रहे हैं तो यह बहुत बड़ा उफलब्दी उनका पूरा जारकन के जर्म दाता कहिए उनका हैं और हम लोग उनके जो मार्दर्स है उस जार्खंड के निर्माता थे बहुत सारी काज किये हैं जार्खंड बचाने में की अहां भुमिका है जार्खंड बनाने में की अहां भुमिका है पढ़ो लिखो के नारा दिये महाजनी पर्था खिलाब जंग जारिक किये महाजनी पर्था खतम किये इसलिए इनको हम लोग स पूरा परिवार हम लोग आये हुए है आज स्वामा जंदिन में उनको आपने और से पुस्ट मालमात दे करके सर्जानली में अर्पित करते हैं और विनुत बावु का ही नारा था पड़ो और लड़ो और यह जो राज निर्माताओं में से एक है विनुत बावु उनिका यह ह है इसलिए हम लोग आपने और से बहुत-बहुत स्वधानली देते हैं अज बिनुत बिहारे महतो जी का सोमा जनम दिवश है और इस लक्ष में हम पूरा जहरकंडवासियों को सुभकामनाय देती हूं और आज का दिन बहुत महत्पुर्ण दियन है कि 23 नो 23 को 100 साल उनको प पिहनत किये ते हैं और उसका रंग के साथ आज हम लोग राज कर रहे हैं और उनके मार दर्षन में और वही हम लोग को मार दर्षन दिये हैं कि पढ़ो और लड़ो करने के बाद हम ऽोको एक अलग राज ही समारना है उनके दिये हुए मार्दरसन पे हम लोग चलेंगे और आगे की और बढ़ेंगे और जार्खन को समारेंगे हरा बरा जार्खन हमेशा हम लोग हरा बरा रखने का काम करेंगे